पिछले वीडियो में हमने ऐसे कंपाउंड का Fischer projection देखा जिसका एक ही कायरैलिटी सेंटर था। इस मॉलिक्यूल में दो कायरैलिटी सेंटर्स हैं और हमारा हदफ हर कायरैलिटी सेंटर की कॉन्फ़िगरेशन का तयन करना है। तो यहाँ इन लाइनों के चौराहे यानी इंटरसेक्शन पर हम जानते हैं कि ये एक कायरल सेंटर है और फिर यहाँ एक नीचे है, लिहाजा ये दो हमारे पास कायरैलिटी सेंटर्स हैं। यहाँ ऊपर देखते हैं, आए कार्बन को एक कॉन्फ़िगरेशन देते हैं। मैं आगे बढ़ती हूँ और कार्बन को दाएं जाने बनाती हूँ। हम जानते हैं कि Fischer projection में हॉरिजॉन्टल लाइंस यानी दाएं से बाएं जाने वाली लाइन एक जैसे बॉन्ड की नुमाइंदगी करती है जो हमारे सफ़े से बाहर आ रहा है। तो यहाँ बाईं तरफ हाइड्रोजन का बॉन्ड सफ़े से बाहर आ रहा है और दाईं तरफ OH का बॉन्ड बाहर आ रहा है, तो इनको हम वेज से जाहिर कर देते हैं। हम जानते हैं कि Fischer projection में वर्टिकल लाइंस यानी कि ऊपर से नीचे जाने वाली लाइन इस बॉन्ड की नुमाइंदगी करती है जो हमसे दूर जा रहा हो, लिहाजा ये बॉन्ड हमसे दूर जा रहा है तो ये डैश होगा। तो मैंने इसे ऐसे बना दिया। ये कार्बोक्सिलिक एसिड बनने जा रहा है जिसमें हम जानते हैं कि कार्बन का ऑक्सीजन के साथ डबल बॉन्ड और OH के साथ एक बॉन्ड होता है। चलिए एक और वर्टिकल लाइन को देखते हैं, ये जो नीचे आ रही है, तो ये वो बॉन्ड जाहिर करती है जो हमसे दूर जा रहा है। बुनियादी तौर पर हम अपने कायरैलिटी सेंटर को देख रहे हैं और यहाँ पर ये कार्बन ऑक्सीजन कार्बन और एक हाइड्रोजन के साथ बराह रास्त बॉन्डेड है और ये वो एटम्स हैं जिन्हें हमें एक कॉन्फ़िगरेशन यानी कि एक तरतीब में लाने की ज़रूरत है। अब हम अपने कायरल सेंटर की तरफ जाते हैं। हम इन एटम्स को देखते हैं जो बराह रास्त कार्बन के साथ जुड़े हुए हैं। यहाँ पर एक हाइड्रोजन, एक ऑक्सीजन और दो कार्बन है। इन एटम्स में से ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर सबसे ज्यादा है, लिहाजा OH ग्रुप को सबसे ज्यादा तरजीह मिलती है और हम ये कह सकते हैं कि ये नंबर एक है। हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर सबसे कम है और इसलिए इसे सबसे कम अहमियत मिलेगी, लिहाजा हम कहेंगे कि ये नंबर चार है। अब हमारे पास कार्बन बमुकाबला कार्बन है, तो कार्बन का एटॉमिक नंबर एक जैसा ही होता है और पिछली वीडियो में हमने देखा था कि इस टाई यानी बराबरी को कैसे तोड़ा जाए। तो हम इन एटम्स को देखेंगे जो इन कार्बन्स के साथ बराह रास्त जुड़े हुए हैं। ये नीचे वाली कार्बन को अगर हम देखें तो ये नीचे वाली कार्बन ऑक्सीजन, कार्बन और हाइड्रोजन के साथ बराह रास्त जुड़ी हुई है, लिहाजा हम इनको ज्यादा से कम होने वाले एटॉमिक नंबर की तरतीब में लिखेंगे। तो इस तरह से होगा ऑक्सीजन, कार्बन और हाइड्रोजन।
ये ऊपर वाली कार्बन जो हमारे कार्बोक्सिलिक एसिड में है, इसका ऑक्सीजन के साथ डबल बॉन्ड है, लिहाजा हम इसको इस तरह से लेंगे, कार्बन के दो मुख्तलिफ ऑक्सीजन के साथ दो बॉन्ड है। हालांकि दर हकीकत कार्बन का सिर्फ एक ऑक्सीजन के साथ डबल बॉन्ड है और फिर दाएं तरफ हमारा ऑक्सीजन के साथ एक और बॉन्ड है, लिहाजा कॉन्फ़िगरेशन को तरतीब देने के लिहाज से ये ऑक्सीजन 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 होगा। आगे हम मुवाजना करेंगे तो हमारे पास ऑक्सीजन बामुकाबला ऑक्सीजन है, तो ये टाई है। फिर हम अगले एटम की तरफ जाते हैं जो कि ऑक्सीजन बामुकाबला कार्बन है, और यकीनन ऑक्सीजन की यहाँ पर जीत है क्योंकि इसका एटॉमिक नंबर ज्यादा है, लिहाजा कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप को ज्यादा फौकियत हासिल है, तो ये हो जाएगा ग्रुप नंबर दो और ये नीचे वाला ग्रुप हो जाएगा ग्रुप नंबर तीन। हमारा अगला हदफ इस हाइड्रोजन के मुतल्लिक है जो हमसे दूर जा रहा है, लिहाजा हम यहाँ इस चाल का इस्तेमाल करेंगे जिसका तज़किरा हमने पिछली वीडियो में भी किया। और वो ट्रिक यानी वो चाल ये थी कि हाइड्रोजन को फिलहाल नज़रअंदाज कर दिया जाए और सिर्फ एक, दो और तीन को देखा जाए। यहाँ पर एक है, दो और तीन, तो अगर हम एक से दो, दो से तीन की सिमत में चलें तो ये सिमत, ये देखिए, ये काउंटर क्लॉकवाइज है, यानी कि घड़ी की सुई जिस सिमत में जाती है उससे उल्टी सिमत में है, यानी कि बाएं तरफ है। और हम जानते हैं कि एस काउंटर क्लॉकवाइज होता है, लेकिन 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 हाइड्रोजन तो यहाँ पर हमारी तरफ आ रहा है और हम जानते हैं कि हमें इसे उल्ट लेना है। तो अगरचे ये ऐसी दिखाई दे रहा है, लेकिन चूंकि हाइड्रोजन हमारी तरफ आ रहा है तो हम जानते हैं कि ये दरअसल आर है। तो अगर आप ये मॉलिक्यूल बनाते हैं और इसको रोटेट करते हैं यानी घुमाते हैं और हाइड्रोजन को अपने से दूर स्पेस में रखते हैं तो आप देखेंगे कि ये बराह रास्त आर है। लेकिन इस ट्रिक की वजह से आपको इस बारे में परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, आपको इसे रोटेट शोटेट करने की ज़रूरत नहीं है। तो कॉन्फ़िगरेशन देने के लिए ये एक आसान तरीका लगता है मुझे। चलें दूसरे कायरलिटी सेंटर्स की तरफ चलते हैं। तो ये नीचे वाला कार्बन बनाने दें और अपनी हॉरिजॉन्टल लाइंस को देखते हैं। तो बाएं तरफ OH के साथ बॉन्ड है और दाएं तरफ हाइड्रोजन के साथ बॉन्ड है, और ये बॉन्ड हमारी तरफ बाहर की तरफ आ रहा है। क्योंकि ये हॉरिजॉन्टल लाइंस है तो OH बाईं तरफ है और हाइड्रोजन दाईं तरफ है। अब अपनी वर्टिकल लाइन देखते हैं। इसका मतलब है कि बॉन्ड हमसे दूर जा रहा है। हम अपने कायरल सेंटर की तरफ देखते हैं। ये बॉन्ड कार्बन के साथ बनता है और ये कार्बन, ऑक्सीजन, कार्बन और हाइड्रोजन के साथ बराह रास्त जुड़ा हुआ है, तो इन्हें बनाते हैं।
मैं दोबारा बताती चलूँ कि हमें सब एटम्स की ज़रूरत नहीं है, हमें सिर्फ कॉन्फ़िगरेशन को मंसूब करना है। और फिर दूसरी वर्टिकल लाइन को देखते हैं। ये बॉन्ड हमसे दूर जा रहा है, हम इसको डैश की तरह बनाएंगे, डैश वाली लाइन की तरह। ये बॉन्ड भी कार्बन के साथ है और ये कार्बन बराह रास्त दो हाइड्रोजन और एक ऑक्सीजन के साथ बॉन्डेड है, तो इसे बना लेते हैं हम यहाँ। अपने कायरल सेंटर की तरफ वापस चलते हैं और इन एटम्स को देखते हैं जो इसके साथ बराह रास्त बॉन्डेड है। हमारे पास ऑक्सीजन, हाइड्रोजन और दो कार्बन्स हैं जो इसके साथ बराह रास्त जुड़े हुए हैं। और हम जानते हैं कि ऑक्सीजन की फौकियत सबसे ज्यादा है चूंकि इसका एटॉमिक नंबर सबसे बड़ा है, तो एक दफा फिर OH सबसे ज्यादा फौकियत वाला ग्रुप है और हाइड्रोजन सबसे कम फौकियत वाला ग्रुप है। और एक बार फिर दोनों कार्बन्स के दरमियान टाई है, तो कार्बन बामुकाबला कार्बन। ऊपर वाली कार्बन ऑक्सीजन कार्बन हाइड्रोजन के साथ बराह रास्त जुड़ी हुई है। इसको हम ज्यादा से कम होते हुए एटॉमिक नंबर की तरतीब से लिखेंगे, जैसे ऑक्सीजन, कार्बन और हाइड्रोजन। नीचे वाली कार्बन का ऐसा होगा, ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन। हम पहले पॉइंट का मुवाजना करते हैं, ऑक्सीजन बामुकाबला ऑक्सीजन, तो ये तो बराबर हो गया। आगे हमारे पास कार्बन बामुकाबला हाइड्रोजन है और हम जानते हैं कि कार्बन का एटॉमिक नंबर ज्यादा है, तो ये ऊपर वाला ग्रुप ज्यादा फौकियत ले गया, तो इसलिए हम इसको ग्रुप नंबर दो कहेंगे और नीचे वाले ग्रुप को ग्रुप नंबर तीन कहेंगे। फिर से हम अपनी ट्रिक इस्तेमाल करते हैं, तो हम हाइड्रोजन को फिलहाल नजरअंदाज कर देते हैं और हम एक, दो और तीन को देखेंगे, तो एक से दो और दो से तीन के सिमत में जाएंगे और हम जानते हैं कि ये सिमत क्लॉकवाइज है, यानी घड़ी की सुई जिस सिमत में जाती है ये वो सिमत है, या आप कह लें कि दाएं जानिब जा रहे हैं हम, तो इसे हम आर कहते हैं। लेकिन चूंकि ये Fischer projection है और हाइड्रोजन हमारी तरफ बाहर आ रहा है, तो हम जानते हैं कि हमारी ट्रिक कहती है कि हम इससे उलट कर लें। तो अगर ये आर दिखाई दे रहा है तो हम कह सकते हैं कि ये दरअसल एस है, ठीक है। तो हमने ये कर लिया, हमने हर कायरलिटी सेंटर की कॉन्फ़िगरेशन को दरियाफ्त कर लिया। तो ये कायरल सेंटर हम कह सकते हैं कि आर है और नीचे वाली कार्बन एस है। चले इस कंपाउंड का इनैंटियोमर बनाने की मश्क करते हैं। हमने पिछली वीडियो में देखा कि ये कैसे करते हैं। हमने इधर आईना रखा और अपने ग्रुप्स का इस आईने में अक्स देखा, तो ये OH जो यहाँ पर है इसका अक्स दूसरी तरफ होगा, तो इसको हम यहाँ लिखेंगे।
फिर हाइड्रोजन को यहाँ लिखेंगे और फिर नीचे वाली हाइड्रोजन की तरफ चलते हैं। तो इसे हमने आईने में देखा और फिर हमने ये हॉरिजॉन्टल लाइन बनाई, फिर हमने OH लिखा। हम इस तरह से अपनी वर्टिकल लाइन बना सकते हैं। फिर हमारे पास कार्बोक्सिलिक एसिड है, लेकिन ये कार्बन कायरल सेंटर नहीं है, लिहाजा हमें इसके बारे में परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। हम यहाँ सिर्फ COOH लिख सकते हैं और यही मामला इस कार्बन के साथ भी है, लिहाजा इसको भी हम ऐसे ही लिख देंगे CH2OH। अहम बात यह है कि अगर OH दाएं जानिब है तो मिरर इमेज में ये बाएं जानिब होगा। Fischer projection में अगर OH बाएं तरफ है तो अपने मिरर इमेज में ये दाएं तरफ होगा। तो अब हमारे पास इनैंटियोमर्स का एक जोड़ा मौजूद है, तो ये दोनों मिरर इमेजेस हैं, ठीक है। दाएं तरफ वाला बाएं तरफ वाले का मिरर इमेज है, लेकिन दाएं तरफ वाला बाएं तरफ वाले के ऊपर सुपर इम्पोजिबल नहीं है।